कि बाशनिदिया पेटिकल करके दिखाया है और एक नई उम्मित जगाई है पर अगर गटकरीजी के किये वए कारिक अनुसार पेटिकल जो करके दिखाया उन्होंने खेटी करना उसकी प्रोसेसिंग करना उसका विक्रे करना अगर इस आधार के निती बन जा है तो ये देश दुनिया में सिर्मूर बन सकता, इसलिए एक बार कुल है, मैं गटकरी जी का अभिनंदन करता हूँ, डाक्टर सीडी माई जी, स्री पुराटकर जी, मेरे छोटे भाई भागरे चोदरी जी, बहन कपूर जी और आप सब का, मैं अभिनंदन करता हूँ, धन्यवाद देता कि मुझे आपने इस कारकव में अमंत्र करके, मुझे भी जानकारी और मिलेगी तागी में मद्द्प्रदेश के विकास में अपना योगतान हम दे सकें, मुझे बताते हूए यह खुसी हो रही है, कि जो अंतराश्टी फसल स्वास्ट वर से उसमें फसल स्वास्ट बंदने भारती कहानिक उस्तक का विवोचन हो रहा है, यह निश्चित रूप से भारत के करसी विकास में अहम भूमी का निभाएगी, क्योंकि जानकारी हमारे किसानों तक, नीचे तक पहुंचे, कि वो किस प्रकार खेती करें, आज का जो समय है, वो पेस्टिसाइट का इतना उप हो रहा है कि उसके कारण हमारी मिट्टी भी खराब हो रही है, हमारी फसले भी खराब हो रही है, और किसान के आर्थिक इस्तिती भी गड़बर हो रही है, इसलिए भारत के प्रधान मंत्री नरेंद मोधी जी के नियत्रत में, 2022 तक जो किसानों की आई, दोगुना करने का ल जार्म से अधिक किया है जहां साड़े साथ लाख सिचाई इतार उसको चुम्मालिस लाग एक्टर तक किया है हमारा क्रसी विकास दर जो माइनस में था उसको हमने बढ़ा पर 20% से अधिक किया और लगातार पांच वर्स तक मानि गड़करजी के महरगस्तर में हमने काम किया ह और प्रसी कर्मन पुरुषकार मद्यप्रदेश को मिला है और मद्यप्रदेश की जो आर्थिक स्थिती है और खेती के आधार पई है और अभी हमने देखा है कि कोरोना के संकट में जब पूरे उज्योग, धंदे, व्यापार, व्योसा, पांच, चाय, दुकान, होतन सब ब लोग दोनों टाइम भोजन और सब्दी और दूद का सेवन करके जीवित है तो उसके लिए किसान, और इसलिए हम सब को किसान को इसको प्रत्मित्ता रखनी होगी, और किसान इस देश की रीड है, इस देश की आत्मा है, उसको हमने मजबूत किया तो देश मजबूत होगा और जो प्रधानमंतिजी का संकल्प है आत्मनिरवर भारत का, तो किसान आत्मनिरवर होगा, तो भारत आत्मनिरवर होगा, और किसान को आत्मनिरवर मिराने में ये जो पुस्तक है, ये पूरे भारत की कहानी है, इसके अंदर क्या कमिया रही है, स्वास, मिट्टी का स्वा